नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे capacitor के बारे में। जैसे मैंने capacitor रख भी दिए हैं, ये इसका सिम capacitor का पिक फ़ोटो है और ये नॉन पोलराइज हैं, ये तीनों capacitor, ये पोलराइज capacitor है। तो अभी हम इसके बारे में समझेंगे कि ये कैसे काम करता है। तो पहला टॉपिक है हमारा कि capacitor क्या है। तो capacitor एक करंट को स्टोर और करंट को फिल्टर करने की उपकरण है। इसमें प्लेटों पर बराबर मात्रा में धनात्मक एवं ऋणात्मक दो प्लेटें होती हैं। दूसरा टॉपिक है capacitor का क्या काम और कैसे कार्य करता है। Capacitor सर्किट में एसी सप्लाई को जाने देता है और डीसी सप्लाई को रोक लेता है और ज़रूरत के हिसाब से करंट को रिलीज करता है। अगला टॉपिक है हमारा capacitor किस पदार्थ का बना होता है। तो capacitor जो बना हुआ होता है, capacitor में माइका, क्रेमिक, क्लाइलोस, पोर्सलाइन, मलायर, टेल्फन पदार्थ का उपयोग किया जाता है। Capacitor कितने प्रकार के होते हैं? तो capacitor दो प्रकार के होते हैं, नॉन पोलराइज और पोलराइज। अब हम इनके बारे में समझेंगे कि पोलराइज और नॉन पोलराइज कैसे होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे नॉन पोलराइज की। नॉन पोलराइज capacitor का काम करंट को स्टोर करना और करंट को फिल्टर करना होता है। इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं होते। जैसे कि आप इन कैपेसिटरों को देख रहे हो, ये जो capacitor रखे हुए हैं इनमें नेगेटिव और पॉजिटिव नहीं होता है। ये आपके नॉन पोलराइज हैं। ये जो पीएफ हैं ये आपके नॉन पोलराइज हैं। पोलराइज capacitor का काम भी करंट को स्टोर करना और करंट को फिल्टर करना होता है। इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव होते हैं। इनमें capacitor को करंट, करंट को स्टोर करने और फिल्टर करने की क्षमता ज़्यादा होती है नॉन पोलराइज capacitor की तुलना में। तो जैसे कि ये वाले जो capacitor हैं, ये वाले पोलराइज capacitor होते हैं और पोलराइज capacitor की जो वैल्यू होती है इनसे बहुत ज़्यादा होती है और ये करंट को स्टोर भी ज़्यादा करते हैं और फिल्टर भी ज़्यादा करते हैं। तो दोस्तों ये तो हमने जाने कि इस, ये capacitor क्या है और कितने प्रकार के होते हैं। तो मैंने capacitor का सिंबल भी बना दिया है। तो जैसे आप देखोगे नॉन पोलराइज capacitor के अंदर ये सेम capacitor बने हुए हैं, इसमें कोई प्लस माइनस नहीं है। और जो पोलराइज capacitor है इसमें प्लस और माइनस होता है। ऊपर का हिस्सा प्लस है और नीचे वाला हिस्सा माइनस का होता है। तो दोस्तों इसमें आप, आप ऐसे ही पहचान सकते हो, जो कंपनियां ऑलरेडी उसमें माइनस का निशान बना के भेजती हैं, जिससे कि कोई कन्फ्यूजिंग नहीं हो। और ये capacitor जो मेरे पास है 450 वोल्टेज का है और 10 यूएफ का है। तो दोस्तों अब हमने सीखा कि किस तरीके से हम इसको समझें कि capacitor क्या है। अब आगे हम देख करते हैं इसकी टेस्टिंग। तो टेस्टिंग के लिए सबसे पहले तो पहले हम capacitor को मल्टीमीटर से चेक करते हैं। तो इस मीटर से चेक करने के लिए हमने माइनस को माइनस वाली क्रॉप लगानी है, ये माइनस वाले पॉइंट में, और प्लस वाली में प्लस। तो मैं प्लस वाली को इसमें ऑलरेडी पक्की तरीके से लगा देता हूँ क्योंकि हाथ का कुछ इसमें मिले नहीं। तो आप देख सकते हो किसी प्रकार की भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। यदि मैं इसको चेंज भी कर दूँ अब मैंने इसमें प्लस डालूँगा और इसमें माइनस, तब भी कोई रीडिंग शो नहीं कर रहा। तो capacitor के अंदर यदि इसके अंदर कुछ रीडिंग आती है तब भी ये ख़राब माना जाता, और यदि ये पूरी तरह बजर बजता है इस तरीके से तब भी ये शॉर्ट माना जाता। तो ये तो हमारा पोलराइज capacitor है, हम नॉन पोलराइज को भी लेते हैं। तो पोलराइज को जब हम लेंगे नॉन पोलराइज को, तो देखो इसमें भी कोई रीडिंग शो नहीं करेगा, ना इधर से ना इधर से। अब हम दूसरा capacitor लेते हैं, पीएफ capacitor. तो ये पीएफ capacitor है, इसको हम ले रहे हैं, तो इसमें भी कोई रीडिंग शो नहीं कर रहा है, ना कोई रीडिंग आ रही है ना कोई बीप आ रही है। तो बजर मोड पे जब भी हम चेक करेंगे तो किसी तरह की ना तो रीडिंग आनी चाहिए और ना इसमें कोई बीप आनी चाहिए। अब हम ख़राब capacitor लेके और चेक करते हैं। तो मेरे पास ये ख़राब capacitor है, आप देख सकते हो ये फट गया है और ये अभी शॉर्ट है या नहीं है। तो सबसे पहले मैं एक क्रॉप लगाऊंगा एक साइड में और दूसरी क्रॉप लगाऊंगा दूसरी साइड में। तो आप देख सकते हो रीडिंग शो कर रहा है। तो रीडिंग शो हो रही है, इसका मतलब ये शॉर्ट हो गया है, आप देख सकते हो। तो इसकी रीडिंग शो कर रहा है, तो इसका मतलब ये capacitor ख़राब हो गया है और बजर भी बज रहा है। तो आप देख सकते हो इसके अंदर जो है ये ख़राब है। एक और मेरे पास capacitor है जो पीएफ capacitor है, तो इसकी रीडिंग भी देखते हैं। तो आप देख सकते हो बजर बोल रहा है, तो ये भी ख़राब पीएफ है और ये छोटा वाला पीएफ है। तो जैसे आप ये वाला देख सकते हो। इसको हम एनालॉग मीटर से भी चेक कर सकते हैं। अब हम इसमें एनालॉग मीटर लगा के चेक करेंगे। तो ये एनालॉग मीटर है, तो अधिकांश मैं इसका उपयोग करता हूँ, तो आज आपको भी दिखाता हूँ। तो मैंने ये टेन के पे सेट कर दिया है और इस capacitor को हम लेंगे। तो जैसे हम इसका माइनस में माइनस लगाएंगे और प्लस में प्लस, तो सुई आगे की तरफ जाएगी और कुछ वापसी आने लगेगी। तो धीरे धीरे वापसी आ रही है। तो ये इस तरीके से होगी। जैसे हम इसे चार्ज करेंगे तो ये फिर डिस्चार्ज हो जाएगा। प्लस माइनस में घुमाएंगे तब भी ये ऐसे ही करेगा, जाएगी और आएगी। तो जैसे ये आ रही है, जैसे हम इसे हटा देंगे फिर ये दोबारा होगी, फिर वापसी आ जाएगी। तो ये इस तरीके से इसमें होता रहेगा कि जाएगी वापसी आ जाएगी, यानी कि capacitor स्टोर कर रहा है करंट को और फिर डिस्चार्ज भी हो रहा है, क्योंकि वायर हमारी ऑलरेडी लगी रह जाती है। तो इसमें क्या होता है, ये डिस्चार्ज भी हो जाता है और चार्ज भी हो जाता है। आप देख सकते हो। अब इधर से लगाएंगे तो एक बार चार्ज होगा और फिर बैक ये डिस्चार्ज होने लगेगा। अब दूसरा capacitor भी हम देख लेते हैं, पीएफ capacitor. तो ये वाला भी ऐसी है, देखिए। अब हम दूसरी तरफ से देखेंगे तो इधर से भी है, क्योंकि इसकी कैपेसिटी बहुत कम है इसलिए इसकी रीडिंग भी ऐसी आएगी। अब दूसरा एक और capacitor ले लेते हैं, पीएफ capacitor.
तो इसकी कम रेंज है, इसीलिए वजह से ये स्टोर भी कम करता है और काम भी कम करता है। अब हम ज़रा शॉर्ट वाले capacitor भी चेक कर लेते हैं। ये शॉर्ट capacitor है, तो इस पर हमने एक क्रॉप इस पर लगा दी और एक इस पर लगा रहे हैं, तो कंटिन्यूटी लगातार लास्ट में ही रुकी रहेगी क्योंकि ऑलरेडी क्या है, शॉर्ट है वो, तो शॉर्ट पे पूरी रीडिंग ये बताएगा। तो अब हम दूसरा capacitor देखते हैं। तो एक ये capacitor है हमारे पास, इसके अंदर भी शॉर्टिंग है, तो इसको देखते हैं। तो ये भी ऐसे फुल रीडिंग बताएगा और ये सुई आपकी वापस नहीं आएगी। यदि वापस नहीं आ रही है तो इसका मतलब ये स्टोर होकर डिस्चार्ज नहीं हो रहा है। आप किधर से भी इसको लगा दोगे तब भी ये फुल रीडिंग बताएगा। तो आप नॉर्मल आपका जो मल्टीमीटर है उससे भी चेक कर सकते हो या एनालॉग मीटर है इससे भी चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आज हमने देखा capacitor के बारे में कि capacitor कितने प्रकार के होते हैं और किस तरीके से इनको टेस्ट किया जाता है। तो जैसे मैंने आपको बताया नॉन पोलराइज, नॉन पोलराइज और पोलराइज capacitor होते हैं। और आप चाहो तो अपनी सहूलियत के लिए स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैंने आपकी सुविधा के लिए आपको एक तरीके से रोक दी है वीडियो और आप इसकी अच्छी तरीके से स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। तो अगली वीडियो में दोस्तों हम मिलते हैं और यदि किसी को मेरी वीडियो पसंद आई है तो कृपा करके चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।